सुबह की भागदौड़ में अगर आपके पास समय नहीं है, लेकिन आपको कुछ ऐसा बनाना है जो टेस्टी हो और घर में बच्चों से बड़ों तक सबको पसंद आ जाए, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैंने लिया है आधा कप बेसन, जिसे एक बोल में डाल दिया है और इसमें हम डाल रहे हैं सूजी। तो यहाँ पर आपको इसमें दो चम्मच सूजी डाल देनी है। सूजी डालने से नाश्ता बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी तैयार हो जाएगा। तो अब इसमें आप थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इसे बहुत अच्छे से घोल कर तैयार करेंगे। इसका एक हमें घोल तैयार करना है। तो पानी पहले थोड़ा ही डालें ताकि इसे बेसन की गुठलियाँ ना बने। एकदम लम्स फ्री बैटर ही आपको तैयार करना है। थोड़ा पानी इसमें और डाल दिया है।
इसे बहुत ही अच्छे तरीके से आप मिक्स कर लें और एकदम लम्स फ्री ये बैटर तैयार हो चुका है। अब आप इसे पाँच से सात मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दें ताकि इसे सूजी वगैरह अच्छे से फूल जाए। अब यहाँ मैंने एक टमाटर को बारीक कट करके लिया है, ये इसमें डाल दिया है। एक छोटा साइज़ का प्याज इसे भी बारीक कट करके डाला है और थोड़ा सा हम डाल रहे हैं इसमें शिमला मिर्च, इसे भी बारीक कट करके लिया है। दो हरी मिर्च इन्हें बारीक कट करके डाल दिया है और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा हरा धनिया। अगर आप बच्चों के लिए इसे तैयार कर रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। इसमें डाल दें आप एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, साथ ही इसमें डाल दें आधा चम्मच धनिया पाउडर, ये इसमें जा रहा है आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, हींग डाल देंगे दो से तीन पिंच, हींग ज़रूर डालिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसका। आधा चम्मच डाल दिया है चाट मसाला और नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। सारे मसालों और सब्जियों को इसमें बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है।
आप इसमें सब्जियां और भी कोई डालना चाहें ना, जैसे कि पत्ता गोभी या फिर चुकंदर वगैरह, तो वो भी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके का ये बैटर आपको नाश्ता के लिए चाहिए। अब यहाँ मैंने लिए हैं bread, आप वाइट या ब्राउन कोई से भी bread ले सकते हैं। इस bread को आपको इस घोल में इस तरीके से दोनों तरफ से डिप कर लेना है। ये देखिए दोनों तरफ से अच्छे तरीके से डिप कर लिया। अब हम इस bread को ले चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ गैस पर एक पैन मैंने पहले ही रख दिया था। पैन में थोड़ा सा घी लगाकर इसे पहले से ही मैंने चिकना कर दिया है। आप घी, बटर, ऑयल कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब यहाँ पर इस bread के ऊपर थोड़ा सा मैंने ये बेसन वाला घोल और डाल दिया है। तो इस तरीके से ऊपर से थोड़ा सा घोल और डाल देंगे। ये सब्जियाँ वगैरह इसके ऊपर और आ जाएंगी ना, तो ये और भी टेस्टी लगेगा। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ चिली फ्लेक्स और ये मैंने डाल दिया थोड़ा सा ऑरिगेनो। अगर आपके पास ये ना हो तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर मैंने थोड़ा सा घी इसमें और डाल दिया था और बस इसे सिकने देते हैं। लगभग एक मिनट बाद मैंने इसे पलट दिया है। अब दूसरी तरफ से भी इसे ऐसे सिकने देंगे। हल्का सा दबा दबा कर सेक लेंगे ताकि इसे ये बहुत ही अच्छा सिक के तैयार हो। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है और दोनों तरफ से अलट पलट कर इसे मैं सेक रही हूँ। अच्छा डार्क गोल्डन ब्राउन होने तक इसे आप सेक लें। तो बहुत ही झटपट से टेस्टी नाश्ता ये तैयार हो जाता है।
आप इसे बच्चों को उनके टिफ़िन में बनाकर भी दे सकते हैं। ब्रेड का एकदम अलग टेस्टी नाश्ता ये बच्चों को मिलेगा तो बच्चे इसे बहुत ही मज़े से खाएंगे। तो यहाँ पर देखिए ये तैयार है, इसे निकाल लेते हैं। इसी तरीके से आपको सारा नाश्ता तैयार कर लेना है। ये देखिए लग रहा है ना बहुत ही मज़ेदार। तो बस अब आप चाहें जैसी शेप में इसे कट कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने इसे टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है, आप चटनी के साथ भी इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी नाश्ता है तो ज़रूर बनाएं। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर ज़रूर क्लिक करें।